नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, वीडियो में इस बात का विश्लेषण करेंगे कि Ravish Kumar से मुलाकात के बाद dhruv rathee ने क्या बड़ी बात बोल दी और ram das athavale का एक बयान भी आपको दिखाएंगे जो दिखाता है कि देश में dhruv rathee जो बात कर रहे हैं उसका रास्ता आगे कितना मुश्किल है। पहले बात करते हैं कि dhruv rathee ने क्या कहा। dhruv rathee को ट्रोल आर्मी ने चैलेंज दिया था कि दम है तो भारत आकर दिखाओ, जर्मनी में बैठकर modi सरकार को बदनाम करते हो, देश की छवि खराब करते हो, प्रोपेगेंडा फैलाते हो, अगर दम है तो भारत आकर दिखाओ। तो dhruv rathee भारत आए, पहले इंडिया गेट के सामने एक वीडियो पोस्ट किया, उसके बाद Ravish Kumar से मुलाकात का एक फोटो पोस्ट किया है आज, और ये फोटो आप देख सकते हैं। Ravish Kumar से मिलने पहुंचे dhruv rathee और लिखा कि हमारे super hero Ravish Kumar के साथ Indian democracy को बचाने के लिए हम सब मिलकर पूरी कोशिश करेंगे। तो ये dhruv rathee कहते हैं। लेकिन दोस्तों, dhruv rathee भी यूट्यूब से कोशिश कर रहे हैं, Ravish Kumar भी यूट्यूब से कोशिश कर रहे हैं और हम जैसे पत्रकार भी यूट्यूब से कोशिश कर रहे हैं कि देश में भाईचारे के लिए आवाज उठाएं, लोकतंत्र के लिए आवाज उठाएं, देश के नागरिकों के अधिकारों के लिए आवाज उठाएं। लेकिन दोस्तों, बड़ा सवाल यह है कि dhruv rathee, Ravish Kumar या हम जैसे पत्रकार कितने दिन कोशिश कर पाएंगे। हमारी कोशिश पर कभी भी ताला पड़ सकता है, कोई भी यूट्यूब चैनल किसी भी दिन बंद हो सकता है। बोलता हिंदुस्तान इसका उदाहरण है। बोलता हिंदुस्तान को यूट्यूब ने बैन कर दिया, उसके बाद एक मेल उनके पास आया, उनकी टीम ने यह दावा किया कि उसमें कोई वजह नहीं बताई गई बंद करने के, बस इतना बताया गया कि सरकार की तरफ से एक मेल आया था, तो उसके बाद बोलता हिंदुस्तान यूट्यूब चैनल को बंद कर दिया गया। तो यह दिखाता है कि कोई भी चैनल किसी भी दिन बंद हो सकता है। Ravish Kumar या हम जैसे पत्रकारों का यूट्यूब चैनल किसी दिन बैन हो गया तो क्या कर लेंगे? विपक्षी नेता थोड़े बहुत ट्वीट कर देंगे, आवाज उठा देंगे, सोशल मीडिया पर आवाज उठ जाएगी, टीवी मीडिया कब्जे में है तो कोई हमारी आवाज उस लेवल पर नहीं उठा पाएगा। दो चार दिन में मामला ठंडा पड़ जाएगा या हमारे देश के लोग हर बात पर दो चार दिन में बोर हो जाते हैं और नेताओं को भी डर नहीं लगता। अब सही गलत का फर्क खत्म हो गया है, सही गलत का डर भी खत्म हो गया है नेताओं में। यही वजह है कि ram das athavale जैसे नेता खुलेआम बोलते हैं कि विपक्षी नेताओं के लिए, भ्रष्टाचार के आरोपी नेताओं के लिए रास्ते खुले हैं। एक तो बीजेपी का रास्ता खुला है और दूसरा जेल का रास्ता खुला है। सुनिए ram das athavale का यह बेशर्म स्वीकारनामा।
जिस तरह हमारे दरवाजे खुले हैं, उस तरह जेल के दरवाजे खुले हैं, लोग जब भी जाना चाहे वो जा सकते हैं।
दोस्तों, ये हिम्मत आखिरकार कहां से आती है मंत्रियों में? जो विपक्षी नेता आरोप लगाते हैं उसको स्वीकार करते, खुलेआम मजाक करते हुए ऐसे बयान modi सरकार के मंत्री देते हैं। बगल में बैठे बीजेपी के बड़े नेता भी हंसते हैं। ये देश के हालात हो गए हैं। हम जैसे लोग अगर इस बात को गलत बताएं तो कहेंगे देखिए रोते रहते हैं, modi सरकार को बदनाम करते रहते हैं, प्रोपेगेंडा फैलाते रहते हैं। देश की जनता ने भी इस बात को स्वीकार कर लिया है कि पहले एक भगवान चुन लिया गया है, जो भगवान करे वो सही है। हम पब्लिक के बीच जाते हैं, जब ये कहते हैं कि पीएम modi भ्रष्टाचार की बात तो करते हैं, फिर भ्रष्टाचार के आरोपी नेता जिन्हें खुद पीएम modi भ्रष्टाचारी बताते हैं उन्हें बीजेपी में क्यों लिया जाता है? तो पब्लिक कहती है बीजेपी में आने के बाद भ्रष्टाचार नहीं करेंगे। अगर घर का कोई लड़का आवारा हो जाए तो इसका मतलब ये थोड़े है कि उसको आप जेल में डाल दोगे। अगर वो वापसी करना चाहता है, बीजेपी में आने के बाद वो अच्छा अच्छी जिंदगी जीना चाहता है, तो फिर उसमें बुराई क्या है? पब्लिक ये बात कहती है।
तो इस स्तर पर राजनीति चली गई है, मतदाता का विवेक इस तरह का हो गया है। यही वजह है कि रामदास अठावले जैसे नेताओं में ऐसा बोलने की हिम्मत आ जाती है। जब धर्म के नाम पर वोट पड़ने लगता है तो नेताओं में ऐसा बोलने की हिम्मत आ जाती है, वरना कोई पैसा लेता पकड़ा जाता था, टीवी पर खबर चलती थी तो सरकार हिल जाती थी, लेकिन अब वो जमाना बीत गया। अब जो modi जी करे वो सही है। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। साथ ही अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।